स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। आज का वीडियो आप सबके लिए इम्पोर्टेंट है, जिन लोग चाहते हैं कि सीढ़ी के नीचे दरवाज़ा देना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताने जा रहा हूं कि कैसे सीढ़ी के नीचे दरवाज़ा प्रोवाइड किया जा सकता है और कितने हाइट पे पहला लैंडिंग होना चाहिए, ठहरा होना चाहिए। पूरा डिटेल वीडियो आप लास्ट तक देखें, प्लीज़ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। देखिए क्या करना होता है, जब कभी भी आपको stair के नीचे दरवाज़ा प्रोवाइड करना है तो आपको कितना हाइट रखना चाहिए। जो ठहराव होता है, लैंडिंग होता है, आप देख रहे हैं stair यहाँ पे बना हुआ है, ये stair बना हुआ है, ओके। और ये आपका मान लीजिए घर है तो ये आपका slab हो गया, और slab जो stair बनाएंगे, जो सीढ़ी बनाएंगे, उसके नीचे आपको क्या करना है, ये दरवाज़ा प्रोवाइड करना है। तो कितना हाइट रखना चाहिए कम से कम कि ताकि आपको दरवाज़ा प्रोवाइड करने में कोई परेशानी ना हो। वीडियो आप लास्ट तक देखिए। telegram चैनल से जुड़िए जाकर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और इसका पीडीएफ जो अभी मैं बता रहा हूँ stair, तो इसका पीडीएफ आपको telegram चैनल पे मिल जाएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक आपने civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हमेशा सिविल से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूं। अगर आपको civil site knowledge को सपोर्ट करना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, civil site knowledge को सपोर्ट कर सकते हैं। ओके, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड के साथ ज़रूर आप शेयर करें, अगर जिनके को ज़रूरत है वहाँ उन तक पहुँचाएँ, ये वीडियो शेयर करें, लाइक भी कर दें। ओके, चलिए यहाँ पर देखिए आप, आपको क्या करना है, stair के नीचे दरवाज़ा प्रोवाइड करना है। तो stair का कल जो फर्स्ट हरा होता है, यानी लैंडिंग जो होता है, आप देख रहे हैं कि stair यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये stair यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ओके। और आपको ये ठहराव पे आ गए, यानी लैंडिंग पे लैंडिंग है, और ये ऊपर जाकर slab पे चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये प्लान है और ये आपका सेक्शन मैं बनाया हूँ, यहाँ से stair स्टार्ट होगा। देखिए ऊपर जाएंगे धीरे धीरे, ये लैंडिंग आ गया, ठहराव हो गया, फिर ये आपका slab पे चले जाएंगे। तो इसके नीचे stair बनाना हो तो कम से कम आपको रखना है हाइट सात फीट छः इंच। क्या करना है, ये सात फीट छः इंच होना चाहिए और सात फीट का दरवाज़ा रखते हैं। ध्यान रखिए जो कॉमन जो दरवाज़ा जो प्रोवाइड किया जाता है उसका हाइट सात फीट प्रोवाइड किया जाता है, और पाँच इंच या छः इंच आपको ये slab यानी कि जो slab बनाया जाएगा, यानी कि जो यहाँ पे लैंडिंग होगा, ठहराव होगा, तो उसका जो slab का मोटाई होगा वो कितना होगा, पाँच इंच का। ओके, पाँच इंच या छः इंच आप रख सकते हैं। तो इस तरह आपको stair बनाना होगा कि यहाँ से कैसे स्टार्ट करें कि यहाँ आते आते आपको सात फीट छः इंच जगह मिल जाए ताकि हम दरवाज़ा प्रोवाइड कर दें। देखिए टोटल slab हाइट है, मैं आपको बता दूं जब आप लोग घर बनाते हैं तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जो छत की ऊंचाई है कितना रखें। तो यहाँ पे मैं जो कंसिडर किया हूँ ग्यारह फीट, ये देखिए यहाँ से stair स्टार्ट हुआ, इसके नीचे दरवाज़ा मैं प्रोवाइड किया और ये चार फीट का दरवाज़ा यहाँ पे मैं प्रोवाइड किया हूँ। देखिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, थोड़ा आप इसका कैलकुलेशन समझिए। ये stair है, आप देख रहे हैं ये stair है, तो stair में एक राइजर होता है, यानी कि एक स्टेप का हाइट कितना होना चाहिए ये जानकारी होना चाहिए आपको। और जिस पे आप पैर रखकर चढ़ते हैं, आप देखिए यहाँ पे ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, ये आपका ट्रेड है जिसको मैं टी से डिनोट किया हूँ, तो ये कितना रखें। राइजर यानी कि एक स्टेप का हाइट, ताकि आपको चलने चढ़ने में stair पर परेशानी ना हो, तो एक स्टेप का हाइट आप रख सकते हैं छः इंच। ओके, कितना? छः इंच। और जिस पे आप पैर रख कर चढ़ते हैं उसको आपको दस इंच रखना होगा। कितना? दस इंच। यहाँ तक क्लियर हो गया। हाँ, और एक और पॉइंट है आपका कि stair का चौड़ाई कितना रखें। बहुत सारे लोग घर बना देते हैं लेकिन stair का चौड़ाई कम रख देते हैं ताकि परेशानी होता है कुछ भी। साढ़े तीन फीट, तीन फीट छः इंच ये आपको रखना है। जब कभी भी आप घर बनाते हैं तो stair कम से कम साढ़े तीन फीट का रखें तो बेटर रहता है। आप देख लीजिए अब स्टेप कैलकुलेशन कैसे करते हैं। देखिए आपको क्या करना है कि पूरा slab हाइट आपको तो मालूम हो गया कि आपके slab हाइट कितना है, ग्यारह फीट है। ओके, तो ग्यारह फीट आप जानते होंगे कि एक फीट के एक फीट बराबर होता है बारह इंच। क्लियर, ये तो जानते हैं कितना होता है, बारह इंच होता है। तो ये ग्यारह फीट है तो इसमें बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए यहाँ पे मैं कर दिया हूँ इलेवन इंटू ट्वेल्व कर दीजिए, यानी बारह से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आएगा वन थर्टी टू इंच। ओके, अब देखिए क्या करना है कि टोटल जो slab हाइट है उसमें से आपको छः इंच यानी कि वन स्टेप, यानी कि ये जो राइजर बन रहा है एक स्टेप का हाइट आपको क्या करना है से डिवाइड कर देना, भाग दे देना है। तो यहीं पे मैं किया हूँ, देख ले आप यहाँ पे slab हाइट यानी टोटल slab हाइट आपका कितना है, slab हाइट ये आपका ग्यारह फीट है यानी कि एक सौ बत्तीस इंच है। यहाँ पे देख रहे हैं एक सौ बत्तीस इंच, तो यहाँ पे रखना divided by height of a riser, यानी कि एक स्टेप का ऊंचाई यानी हाइट कितना रखना उसे डिवाइड कर देना है। तो एक सौ बत्तीस डिवाइड बाई छः करेंगे तो ये बाईस नंबर आ गया और ये आर कितना हो गया आपका बाईस नंबर, यानी कि आपका देख रहे हैं यहाँ पे ध्यान से देखिए, इसका पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगा telegram चैनल पे, जाकर जुड़िए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड किया गया है, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक जाने में आपको स्टेप बनेगा बाईस नंबर, टोटल कितना स्टेप बनेगा बाईस नंबर, अभी आपने कैलकुलेट किया। ओके, तो देखिए एक टोटल देखिए यहाँ पे जूम कर देता हूँ, बाईस नंबर है, यहाँ से यहाँ तक बाईस नंबर। लेकिन जिस पे आप पैर रखते हैं उसको ट्रेड बोलते हैं, वो कितना होगा? तो इसका फॉर्मूला होता है T is equal to R minus one. यहाँ पे देख लीजिए R minus one twenty two minus one is equal to twenty one number. Actually twenty one number कैसे हो जाता है, ध्यान दीजिए कि एक आपका क्या होता है, ये यहाँ पे एक slab में आ जाता है, ये जिस पे आप पैर रखेंगे लास्ट में ये slab पे आ जाता है, इसलिए ट्वेंटी टू माइनस वन कर दें ट्वेंटी वन नंबर। ये आपको यहाँ देखने को मिलेगा, ये देखिए ये प्लान में देखने को मिलेगा। तो ये देखिए ट्वेंटी वन नंबर, देखिए वन टू थ्री, ये देखिए चौड़ाई है आपका दस इंच, जैसे कि आप एक stair का जो जिस पे पैर रख के चढ़ते हैं वो दस इंच का है। ओके, तो ये आपका total twenty one number. Stair का चौड़ाई आपका तीन फीट छः inch. Okay, total high size है आपका आठ फीट। तो जब कभी भी आपको stair के नीचे दरवाज़ा प्रोवाइड करना है तो आपको देखिए यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा। ये थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है आपको ये, और यहाँ आके ख़त्म करना होगा। ओके, आप चाहेंगे एक फेस में करें तो नहीं होगा क्योंकि आपको हाइट यहाँ पे ज़्यादा चाहिए। अगर मिड लाइनिंग प्रोवाइड कर देंगे, मान लीजिए लैंडिंग सेम प्रोवाइड कर देंगे तो ये आपका बराबर हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो अब देख लीजिए टोटल आपको यहाँ से कैलकुलेशन हो गया। अब देखिए यहाँ कि अब आपने तो कैलकुलेशन सीख गया कि टोटल जो आपका स्टेप बनेगा यहाँ से यहाँ तक इस slab पे पहुँचने तक टोटल आपका 22 नंबर बनेगा। ओके, लेकिन आपको stair के नीचे क्या करना है, दरवाज़ा प्रोवाइड करना है, तो साढ़े सात फीट पे इसके निकालना पड़ेगा दूरी, तभी तो आप कैलकुलेट कर पाएंगे कि stair के नीचे दरवाज़ा जो प्रोवाइड करना है तो कितने हाइट पे होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा समझ लीजिए, जब कभी भी stair के नीचे दरवाज़ा आपको प्रोवाइड करना है तो साढ़े सात फीट ये लैंडिंग यानी ठहराव का हाइट होना चाहिए। इसका जो हाइट होना चाहिए यहाँ से यहाँ तक साढ़े सात फीट होना चाहिए। आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक कितना, साढ़े सात फीट। ओके, और रिमेनिंग हाइट यहाँ से यहाँ तक आएगा तो रिमेनिंग हाइट कितना हो जाएगा, ग्यारह फीट में साढ़े सा, साढ़े सात फीट घटा दीजिए तो आपको हो जाएगा साढ़े तीन फीट। ठीक है, साढ़े तीन फीट ये हो जाएगा और साढ़े सात फीट ये हो जाएगा, तो ये टोटल ग्यारह फीट हो जाएगा। क्लियर। तो देख लीजिए इसका स्टेप कैसे करेंगे, इसका स्टेप कैलकुलेशन करना होगा, सेम है। तो देखिए सात फीट छः इंच है आपका पास, यही ना, सात फीट छः इंच है, तो इसको इंच में कन्वर्ट कर लीजिए, तो इसको इंच में कन्वर्ट करेंगे तो ये नाइन्टी इंच हो जाएगा। ओके, और इससे नाइन्टी इंच हो गया, तो नाइन्टी इंच से क्या छः से डिवाइड दे देंगे तो ये नाइन्टी और डिवाइडेड बाई सिक्स करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन नंबर। तो टोटल आपका राइजर कितना हो जाएगा, ध्यान दीजिए फिफ्टीन नंबर, यानी कि यहाँ से यहाँ तक आने में राइजर टोटल हो जाएगा आपका फिफ्टीन नंबर। यहाँ पे मैं डिलीट कर दूँ तो देखिए आपका ये फिफ्टीन नंबर है, यानी कि राइजर जो बना आपका, सॉरी देखिए ये राइजर कितना बना आपका, फिफ्टीन नंबर बना ना, तो और टेढ़ कितना बनेगा, फोर्टीन नंबर। तो यहाँ पे देखिए इसका प्लान है, ये प्लान है और ये सेक्शन है। तो इस तरह आप किसी भी stair का कैलकुलेशन कर सकते हैं कि जब कभी भी आपको दरवाज़ा के दरवाज़ा stair के नीचे बनाना हो तो इतना हाइट पे कैलकुलेशन करेंगे। और इसका जो लेंथ निकालना चाहेंगे तो देख लीजिए, अगर आप इसका पूरा लेंथ निकालना चाहेंगे तो इसका चौड़ाई कितना है आपका, देखिए एक का चौड़ाई है दस इंच और टोटल बनना है फोर्टीन नंबर, तो फोर्टीन से मल्टीप्लाई कीजिए तो एक सौ चालीस इंच हो जाएगा। इस तरह भी इसका दूरी निकाल सकते हैं। दूरी निकाल कर आप कमेंट कीजिए और मुझे बताइए कि कितना दूरी होगा, मैं आपको कमेंट के अकॉर्डिंग फिर बत-, बताऊंगा। ओके, नेक्स्ट मैं वीडियो लाने वाला हूं कि अगर आप stair के नीचे टॉयलेट बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।